और एक सुझाब और एक सवाल है मेरा सर मैं आमादी पार्टी पे बहुत सारे गीत, स्लोगन्स लिखता हूँ मेरा ये मानना है कि सर देखें देश के हर नागरिक की सोच को बदलना बहुत ही असंबब कर रहे है बिल्कुल बदलेंगे हर नागरिक की सोच बदलेंगे आपके साथ मिलके बदलेंगे सर जब तक विवस्ता परिवर्तन नहीं होगा तब तक कुछ नहीं बदल सकता है और विवस्ता परिवर्तन के लिए सर सब्ता परिवर्तन होना बहुत ज़रूरी है तो हम सब युवा ये सपना देख रहे हैं कि आप 2024 में परदानमंत्री बनें और इस देश में बदलाव करें और आगे बनें साथियों हम सब आपके साथ हैं सर तन मन धन बचन से युवा सोशल मीडिया से टीम बनाएंगे लेकिन मेरी एक विंती है सर कि जब आप बोलते हैं सारा देश सुनता है सोशल मीडिया पर यूटूब से हम सब देखते रहते हैं आपको सुनते हैं भगवतमान जी को भी जो अच्छे काम आप कर रहे हैं मीडिया जैसे जैसे चुनाब पास माएंगे सर 2024 के मीडिया चीची चीजें पब्लिस नहीं करेगा क्योंकि आपको देखे भगवान ने इतना ग्यान दिया है इतना दिमाग है आप सारा सोलूशन खुद कर देंगे क्योंकि मैंने सौराज जो आपने पुस्तक लिगी थी आंदोलन के बाद सौराज वो पूरी पुस्तक पढ़ी है सर 80% तक आप समश्चाओं को सर खतम कर सकते हैं क्यों कहते हैं न कोई चीज़ कम नहीं कर सकते हैं लेकिन खतम कर सकते हैं चाबो रोजगार हो कोई भी समश्या हो मेरा बस एक ही सवाल है कि आप एक ऐसा मिसन बना दें कि ये युबा जो अभी ठाली और खाली बैठे हैं 18-35 साल के करोड़ों युबा पूरे देश में आप हर जिले में जाएं क्योंकि 75 सालों मा आजा दीम ऐसा पहली बार हुआ है कि इस तरह से सवाल जवाब होते हैं नहीं नेता आते हैं भासन देते हैं और चले जाते हैं सर आपने राजनीती को बदला है ये क्रेडिट आपका लेकिन एक आखरी बात है कि आम आदमी की आखरी उम्मीद आप में है सर तो भगवतमान जी भी बहुत अच्छा पंजाम में काम करें लेकिन सर हर जिले में जाएं समय बहुत कम है कुछ लोगों कहते हैं न कि जितना समय है सब लगा दो कुछ लोगों को मैं जगाता हूँ कुछ लोगों को आप जगा दो तो साथियो परिवर्तन हमें करना आप पर जान मत्री 2014 से सर एक ही सपना है 2014 से आपको 2024 में PM देखना सर और 2035 तक इस देश को विस्ट गुरू सूपर पावर बना सर थैंक्यों जैहिन नमस्कार सर सर लेफ साइट लेफ साइट सर फरंट रो नमस्कार सर सबसे बहुत है नर्वस हूं तो उसके लिए सोरी मेरा आप से यह क्यों से नहां सर मेक इंडिया नंबर वन मेक इंडिया नंबर वन हम सब बैठके घर रहे हैं यहां पे क्या वो इंसानों के लिए के वल हमारे और जीउ है जन्तु है हमारे गवं आता है उन सब के लिए नहीं है सर सब के लिए है फिर सर हम परियावन पे तो ज्यान दे ही नहीं रहे बिलकुल भी देना चाहिए आप बताओ सर देखो जितने हमारे युवा साथी बैठी है सब के सब दुमरबान इतना करते हैं मैं सब की बात निकला लेकिन बहुत ज्यादा करते हैं तो सर गवर्मेंट को एक पोलिची लानी चीए कि दुमरबान बिलकुल बंद हो जाएगा ते इससे नोनवेज है वो बिलकुल बंद हो जाएगा हमारा परियाण बढ़चेगा तो हम बच पाएंगे सब तो क्या आप मुझे ये गारंटी दे सकते हो आज कि मैं नोनवेज परियावर्ण और दुमरबान परियावर्ण को तो नहीं से नोनवेज और दुमरबान को उनको खतम कर दूँगा देश से अच्छा एक चीज बताओ जब हमने दिल्ली में सरकारी स्कूल ठीक करने चालू करे तो कुछ लोग मेरे पास आए बोले जी एक काम करो कानून बना दो कि सारे नेताओं के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ेंगे कानून बना दो सारे अफसरों के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ेंगे बोले जी अपने आप सरकारी स्कूल ठीक हो जाएंगे मैंने का ऐसे अगर बना दिया ना तो उस क्लास में तो ठीक कर देंगे जिस क्लास में वो बच्चा जाता है उस बच्चे को एक्स्टाटूशन स्कूल ठीक नहीं होने वाले और दूसरा मैंने का है जबरदस्ती नहीं कर सकते किसी के साथ मैंने का मैं सरकारी स्कूल इतने अच्छे कर दूँगा कि लोग खुद बखुद अपने बच्चों को इन स्कूलों में बेजना चालू कर देंगे आज हमारे सरकारी स्कूलों में एक ही बेंच पे जज़ का बच्चा भी बैठता है आएस अफसर का भी बच्चा बैठता है और इख्षे वाले का भी बच्चा बैठता है आपने आप लोगों ने खुद बखुद अफसरों ने बड़े बड़े लोगों ने अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में बेजना चालू कर दिया जबरस्ती नहीं करनी अपने को अपने को माहौल ऐसा तैयार करना है लोगों को तैयार करना है कि वो खुद बखुद धूमरपान करना छोड़ दें वो खुद बखुद नॉन वेज करना छोड़ दें वो खुद बखुद जो है गलत हरकतें छोड़ दें आप कानून जितने मर्जी बना लो कानून बनाने से कोई नहीं छोड़ने वाना छुपके पियेंगे ब्लैक होएगी उससे फायदा नहीं है हमें समाज को बदलना है, सोच को बदलना है एक मेरे मन में पीडा रहती है और चुकि आप सब वकील हैं पड़े लिखे लोग हैं, आपके साथ वो शेर कर सकता हूँ मैं गुजराती बहुत जाद है नहीं समझता लेकिन मैं सुन रहा था इशुदान भाई ने उसको थोड़ा सा आपके सामने रखा था कि आजादी के 75 साल हो गए 75 साल किसी भी देश के इतिहास में कोई बहुत लंबा पीरिड नहीं होता लेकिन कोई बहुत छोटा पीरिड भी नहीं होता इन 75 सालों में कई देश हम से आगे निकल गए हम पीछे क्यों रह गए हमारे में क्या कमी है इंडियन्स में क्या कमी है मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भगवान ने स्रिष्टी बनाई इंसान को बनाया तो सबसे इंटेलिजेंट और सबसे महंती लोग उसने भारत में बनाया इंडियन्स सबसे इंटेलिजेंट है आप पूरी दुनिया में कहीं उठा के देख लो ये कमपनी वो कमपनी मल्टिनेशनल कमपनी जितनी है उपर नंबर 1, 2, 3 कहीं न कहीं आपको एक इंडियन बैठा हुआ मिलेगा हमारे देश के अंदर सिस्टम इतना खराब है कि हमारे देश में आते हैं तो सब गड़बड हो जाता है हम पीछे क्यों रह गए भगवान ने इंडिया को देने में कोई कसर नहीं छोड़ी जब भगवान ने प्रिच्वी बनाई तो सबसे खुबसूरत जेगे भारत को बनाया सोने की चिडिया पहाड दिये, नदिया दी, जड़ी बूटिया दी, सारी फसलें दी सारे मिंडरन ओर्स दिये, समुद्र दिया क्या कसर छोड़ी भगवान ने, कोई कसर नहीं छोड़ी फिर हम पीछे क्यों रह गए हमारे बाद, कई देश हमारे बाद आजाद हुए वो हमसे सिंगापूर 15 साल बाद आजाद हुआ, वो हमसे आगे निकल गया जर्मनी सेकंड वर्ड वार में तहस नहस हो गया था, वो हमसे आगे निकल गया जर्मनी सेकंड वर्ड वार में हमसे तहस नहस हो गया था, वो हमसे आगे हम पीछे क्यों रह गए हमारे में क्या कमी है मुझे ये लगता है कि एक चीज ऐसी है बहुत कुछ करने की जरूरत है एक चीज ऐसी है जिसे अगर हम वार फुटिंग के उपर करें मिशिन मोड में करें तो भारत को बहुत जल्दी गरीबी से बाहर निकाला जा सकता है भारत एक अमीर देश बन सकता है डवलप्ट कंट्री बन सकता है और वो है शिक्षा ये मैं अपने अनुभव से कह रहा हूँ या भाशन के बेसिस पे नहीं कह रहा हूँ आज जब मैं कहता हूँ कि मैं अच्छी शिक्षा दूँगा फ्री में शिक्षा दूँगा तो मेरा मजाक उडाते है कहते हैं के जब फ्री की रेवडी बाट रहा है अच्छी शिक्षा और फ्री शिक्षा देना फ्री की रेवडी नहीं है अच्छी शिक्षा देना और फ्री शिक्षा देना राष्ट्र निर्मान का सबसे बड़ा काम है दिल्ली के अंदर जब हमारी सरकार बनी थी दिल्ली में सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा हाल था 18 लाख बच्चे पढ़ते हैं दिल्ली में सरकारी स्कूलों के अंदर कोई भविश्य नहीं था इनका दिवारे टूटी बड़ी थी, छट टूटी बड़ी थी डेस्क थे नहीं, जमीन पर बैठते थे, रिजर्ट सारे फेल होते थे बच्चे आज उन्हीं सरकारी स्कूलों को हमने शानदार बना दिया प्राइवेट स्कूलों से भी ज़्यादा अच्छे हो गए हैं सरकारी स्कूल पिछले साल चार लाख बच्चों ने, चार लाख बच्चों ने अपने नाम प्राइवेट स्कूलों से कटा के सरकारी स्कूल में भरती हुआ हैं यह चमतकार से कम नहीं हैं मैं एक क्लास में गया मैंने क्लास में बच्चों से पूछा कि आप में से कौन-कौन प्राइवेट स्कूल से नाम कटा के आया है तो कुछ बच्चे खड़े हुए फिर मैंने एक बच्चे से पूछा कौन से स्कूल से नाम कटा के आया है उसने का सेंट क कुलम्बस दिल्ली का सबसे बढ़िया प्राइवेट स्कूल माना जाता है लोग उसमें एड्मिशन कराने के लिए लंबी लंबी लाइने होती हैं भागे सेंट कुलम्बस का बहुत बड़ा नाम है दिल्ली के अंदर सेंट कॉलंबस से लोग अपना नाम कटा के दिल्ली के सरकारी स्कूल के अंदर अगर भरती करा रहे हैं इससे बड़ा सर्टिफिकेट और क्या मिले है पिछले साल दिल्ली के हमारे सरकारी स्कूलों के नतीजे 99.7% बोर्ड के पेपर में नतीजे आया है अब हमारे जो बच्चे निकल रहे है किसी का इडमिशन की इस I.I.T में हो रहा है किसी का इंजिनेरिंग में हो रहा है किसी का मेडिकल में हो रहा है एक रिक्षवाले का बच्चा है वो I.I.T के अंदर Computer Science पढ़ने जारा है एक plumber का बेटा है वो IAT के अंदर chemical engineering बढ़ने जा रहा है इस साल साड़े 400 बच्चो का IAT के अंदर admission हुआ है IAT के अंदर admission असान थोड़ी होता है साड़े 400 के करीब सबा 400 से साड़े 400 बच्चो का NEET के अंदर admission हुआ है medical के अंदर admission हुआ है आप सोच के देखो वो रिक्षा वाला मुश्किल से 10 से 15 रुपे महीना कमाता होगा उसके बेटे का IAT में एडमिशन हो गया बेटा जब निकलेगा उसकी 3-4 लाख रुपे महीने की स्टार्टिंग सेलरी होगी IAT के बाद